नमस्कार, ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ Pacha puli। ये आपने नाम शायद ही पहले कभी सुना होगा या आप बनाते तो होंगे अलग तरीके से। साउथ इंडियन में Pacha puli यानी कि एक बैंगन का भर्ता होता है जो उनकी तरह से बनाया जाता है। तो मैंने सोचा आज वैसे ही आपको बताऊंगी। और ये इतना चटपटा होता है ना, वैसे तो हम बैंगन को बॉईल करके या भून कर तो बनाते ही हैं, ये एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। उसके लिए जैसे हम बैंगन लेते हैं ना वैसे ही आपको ले लेना है। मैंने यहाँ पर ये तीन से चार बैंगन ले लिए मीडियम साइज़ के। इसे मैंने पानी से अच्छे से वॉश करके कपड़े से पोंछ लिया है। अब इसके हम इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़ों में से काट लेंगे और दो से तीन प्याज को भी मैंने बारीक काट लिया है। उसके बाद गैस को ऑन करना है, कढ़ाई रख देनी है और इसमें डालना है तेल। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसके अंदर सिर्फ आधी चम्मच जितना तेल डाला है। जैसे ही गर्म हो जाए तो आधी चम्मच राई, दो से तीन सूखी लाल मिर्च तोड़ कर डालें। हल्का सा भूनने के बाद ना इसके अंदर आपको डाल देना है पाँच से छः कड़ी पत्ते। और इन सभी ये जो तड़का है ना इसे आपको एक मिनट के लिए ही भूनना है, ज़्यादा नहीं भूनिएगा। अब ये तड़के को आपको मिक्सर जार के अंदर डाल देना है और इसे अच्छे से पीस लेना है। पीसते समय पानी वगैरह कुछ नहीं डालना है, बस इस तड़के को ही पीसना है। देखिए इस तरह से दरदरा ही रखना है, पूरा पेस्ट नहीं बनाइएगा। अब उसी कढ़ाई में आपको डाल देना है मस्टर्ड ऑयल यानी कि सरसों का तेल एक चम्मच। जैसे सरसों का तेल गर्म हो जाए तो ये कटे हुए बैंगन आपको डालने हैं और बैंगन को तकरीबन पाँच से छः मिनट के लिए ऐसे ही भूनना है सरसों के तेल के अंदर। अब आप सोचेंगे कि सरसों का तेल क्यों, इससे इतना बढ़िया स्वाद आता है ना। और जैसे हम यहाँ पर बैंगन का भर्ता बोलते हैं वैसे साउथ इंडिया में इसे Pacha puli कहते हैं। ये बहुत ही अच्छा बनता है, इतना चटपटा, इतना टेस्टी लगता है ना, मतलब जो बैंगन खाना नहीं पसंद करते वो भी इसे आराम से खा लेंगे। तो यहाँ पर लगभग चार से पाँच मिनट तक बैंगन को भूनने के बाद देखिए कुछ इस तरह से हो गए। तो इसे हम एक बाउल में निकाल लेंगे। इसी के साथ इसके अंदर मैं डाल रही स्वाद के अनुसार नमक, ये बारीक कटे हुए प्याज, साथ ही साथ ना धनिया के पत्ते डाल देने हैं। और इसी के साथ इसमें मैं डाल रही हूँ जो हमने वो तड़का दरदरा पीस के रखा था ना वो, और साथ ही साथ इसके अंदर आपको डाल देना है इमली का पल्प यानी इमली का पानी भी आप समझ सकते हैं, वो डाल दीजिए। मैंने वो आधा कप जितना डाला है इमली का पानी, इससे काफ़ी चटपटा स्वाद आएगा। अब हाथों से ही आपको इस तरह से मिक्स करना है, चम्मच से करेंगे ना तो अच्छा नहीं लगेगा। मतलब क्या करना है, थोड़ी सी ये बैंगन है ना उसे थोड़ा सा हाथों से मसल लीजिएगा, तभी मैंने कहा कि हाथों से मिक्स करना है। अच्छे से इन सभी चीज़ों को मिक्स कर ले और ये साउथ इंडियन स्पेशल बैंगन का भर्ता यानी कि Pacha puli बनकर तैयार है। अब आप चाहे इसे चावल के साथ खाएं या फिर रोटी पराठे के साथ, ये बहुत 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 ही टेस्टी लगता है, साथ ही साथ हेल्दी है। तो ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कैसी लगी रेसिपी। जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलती हूँ। Thank you for watching.